प्रिय साथियों नमस्कार। Indian Polity के MCQ P6 में आपका स्वागत है। आज हम बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं। मैंने इसमें लगभग 25 क्वेश्चन को कवर अप किया है, जो कि काफ़ी एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। मुझे आशा है कि आप मेरे और भी वीडियो लेक्चर देख रहे होंगे। आपने यदि क्वेश्चन को सॉल्व किया होगा तो निश्चित रूप से आपको पॉलिटी में बहुत कुछ नए क्वेश्चन और बहुत ही अच्छे क्वेश्चन मिले होंगे, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पोर्टेंट है। चलिए दोस्तों, आगे हम चर्चा करते हैं। एक सौ छब्बीसवां प्रश्न, निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? मतलब हमको ये बताना है कि इनमें से कौन सा सत्य नहीं है, अर्थात कौन सा गलत है। भारतीय संविधान के लागू होने की तिथि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास है। आगे पढ़ते हैं। धर्मनिरपेक्ष शब्द को बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। भारतीय संविधान में सामाजिक, आर्थिक व राजनीतिक न्याय को रूसी क्रांति से लिया गया। तो देखिए, इसमें ये भी सही है कि हमने स्वतंत्रता, समानता, ये सब हमने, सॉरी, सामाजिक, आर्थिक व राजनीतिक न्याय रूसी क्रांति से, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व फ्रांसीसी क्रांति से। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयालीस में हुआ था, बिल्कुल सही है। इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता। धर्मनिरपेक्ष शब्द को बयालीसवें संविधान में जोड़ा गया, संशोधन के तहत जोड़ा गया, बिल्कुल सही। धर्मनिरपेक्ष के साथ साथ कौन सा था और समाजवादी, समाजवादी और लोकतांत्रिक, है ना, समाजवादी, लोकतांत्रिक और धर्मनिरपेक्ष शब्द जोड़े गए। भारतीय संविधान के लागू होने की तिथि 26 नवंबर नहीं है, 26 जनवरी 1950 को है। 26 नवंबर को संविधान क्या हुआ था? अंगीकृत हुआ था। चलिए अगला प्रश्न है, एक करंट का प्रश्न मैंने यहाँ शामिल किया। आरोग्य सेतु ऐप, जिसको आपने अभी डाउनलोड भी किया होगा कोविड नाइन्टीन से सुरक्षा के लिए, यह संक्रमण को ट्रैक करने के लिए स्मार्टफोन के जीपीएस और ब्लूटूथ सुविधाओं का उपयोग करता है, बिल्कुल सही। आरोग्य सेतु एक कोविड नाइन्टीन ट्रैकिंग ऐप है, ये भी बिल्कुल सही। सरकार ने 11 विभिन्न भाषाओं में लॉन्च किया है, ये भी सही। इसके सभी आंसर क्या है? सही है। और आपको पता होगा कि 5 करोड़ लोगों ने इसको डाउनलोड किया है एक ही दिन में, इसका सबसे बड़ा रिकॉर्ड है। चलिए अगला प्रश्न है, बैंकिंग सेवाओं से अधिक से अधिक लोगों को जोड़ने के लिए भारत सरकार कौन सी योजना शुरू की गई थी? तो आपको पता होगा कि हमने प्रधानमंत्री जनधन योजना ये जोड़ा है ताकि आम नागरिकों को, आम नागरिकों को बैंक तक पहुँच सुनिश्चित हो सके और उनको जो है बैंकिंग सुविधाओं तक पहुँच सुनिश्चित हो सके, उनकी छोटी-छोटी बचत को प्रोत्साहित किया जा सके। और चलिए, make in India, skill India, PM Mudra, ये सब आपको पता होगा ये कब शुरू हुई थी, 28 अगस्त 2014 को। अगला है डोंगरी भाषा किस राज्य की है? तो आपको पता होगा डोंगरी किस राज्य की भाषा है, जम्मू कश्मीरी। कब जोड़ी, ये हमारी कौन सी अनुसूची में शामिल है? आठवीं अनुसूची में शामिल है। ये कौन सी? आठवीं अनुसूची में। आठवीं अनुसूची में कुल कितनी भाषाएँ हैं? बाईस भाषाएँ। आपको पता होगा बानवेवा संविधान संशोधन हुआ था कब? 2003 को, जिसमें चार भाषाएँ जोड़ी गई थी। कौन कौन सी थी? बोडो थी, डोंगरी थी, मैथिली और संथाली। मैथिली और संथाली, ये चार भाषाएँ थी। चलिए अगला प्रश्न है, लोक लेखा समिति के बारे में, लोक लेखा समिति के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? लोक लेखा समिति का गठन भारत सरकार अधिनियम 1919 के प्रावधान के अनुसार किया गया था, बिल्कुल सही। इस समिति में संसद के दोनों सदस्य शामिल होते हैं, बिल्कुल सही। लोकसभा के भी और राज्यसभा के, लोकसभा के पंद्रह प्लस सात। इस समिति के सदस्यों की अवधि पाँच साल की होती है। ध्यान रखिए दोस्तों, हमारे यहाँ लोक लेखा समिति हो, अनुमान समिति हो या आ, सार्वजनिक उपक्रम समिति हो, इन सबके सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? एक वर्ष। कितना होता है? एक वर्ष। कोई कोई कैबिनेट मंत्री इसका सदस्य नहीं, बिल्कुल सही। तीनों हमारी जो समिति है उसके कोई भी मंत्री उसके मेंबर नहीं होते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, समिति का कार्य बजट में शामिल अनुमानों की जांच करना और सार्वजनिक व्यय को कम करने के लिए सुझाव देना। ये कौन सी समिति है? अनुमान समिति। इसको हम क्या प्राकलन समिति भी कहते हैं या इसी को हम मित व्यय समिति भी कहते हैं। इसकी 1950 में स्थापना हुई थी और आपको पता होगा कि इसमें केवल कहाँ के मेंबर होते हैं? लोकसभा के मेंबर होते हैं। और कुल कितने मेंबर होते हैं? 30 मेंबर होते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, निम्न निम्नलिखित में से किस समिति की सिफारिश के आधार पर भारत में पंचायती राज व्यवस्था का उदय हुआ था? तो आपको पता होगा कि बलवंत राय मेहता समिति का गठन हुआ था कब? आपको पता होगा कि उन्नीस सौ बावन में सरकार ने सामुदायिक विकास कार्यक्रम शुरू किया था, तो इसकी समीक्षा की जांच के लिए क्या हुआ था? बलवंत राय मेहता समिति का गठन हुआ था, जिसने सिफारिश किया था क्या इसकी विकेंद्रीकरण की। किसकी? विकेंद्रीकरण की, अर्थात सत्ता के हस्तांतरण। और उसी में उसने पंचायती राज व्यवस्था की आ, आ, सिफारिश की थी कि त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था होनी चाहिए। और 2 अक्टूबर राजस्थान राज्य के राग नागौर में पंचायती राज व्यवस्था का उदय हुआ था। चलिए अगला प्रश्न है कि ग्राम सभा के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो ध्यान दीजिए, ग्राम सभा में गाँव स्तर पर गठित पंचायत क्षेत्र में निर्वाचक सूची में पंजीकृत व्यक्ति होते हैं, बिल्कुल सही। ग्राम सभा में जिनका भी मतदाता सूची में नाम है वो सभी लोग क्या काम करेंगे, इसमें शामिल होंगे। यह पंचायत क्षेत्र में पंजीकृत माताओं मतदाताओं की एक बिल्कुल सही ग्राम स्तरीय समिति, इसकी शक्तियाँ विधानमंडल द्वारा होती, बिल्कुल सही ये भी, क्योंकि राज्य का विषय है। यह वही कार्य कर सकती है जो केंद्र सरकार नहीं। ये तिहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत इसको जो उनतीस विषय दिए गए हैं उस पर ये कार्य करती है। ये संवैधानिक संस्था है तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत, है ना। कौन सी अनुसूची? ग्यारहवीं अनुसूची। अगला प्रश्न है, लोकसभा की बैठक का आयोजन करने के लिए कोरम, कोरम मतलब गणपूर्ति। तो ध्यान रखिएगा साथियों, हम कुल कितने जो हमारे लोकसभा के सदस्य है उसका यदि एक बटे दस सदस्य सदन में उपस्थित है तो हम सदन की कार्यवाही को आगे जारी कर सकते हैं। अगर इससे कम मेंबर है तो हम सदन की कार्यवाही नहीं कर सकते। इसी को क्या बोलते हैं? गणपूर्ति कोरम। कौन सा आंसर होगा हमारा? ये। अब्दुल कलाम के नाम से किस द्वीप का नाम? आपको पता होगा इनर बिरला द्वीप समूह कहाँ पे है? ये बालासोर उड़ीसा में है। इसको ही कलाम द्वीप के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर क्या है, हमारी मिसाइल टेस्ट परीक्षण होता है। यहाँ पर क्या होता है? मिसाइल परीक्षण होता है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था? तो आपको पता होगा कि राष्ट्रीय विकास परिषद का स्थापना कब हुई थी? 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को हुई थी। एनडीसी। इसका अध्यक्ष कौन होता है? इसका अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है। और इसका मुख्य कार्य क्या है? जो अगला प्रश्न है, जो हमारी पंचवर्षीय योजना है, पंचवर्षीय योजना को अंतिम स्वीकृति प्रदान करना, ये किसका काम है? ये राष्ट्रीय विकास परिषद का काम है। तो अगला प्रश्न जो था वो राष्ट्रीय विकास परिषद, इसका आंसर होगा एक सौ सैंतीसवां। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का चयन किसके द्वारा होता है? तो ध्यान रखिएगा कि हमारे संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का जो चयन होता है वो किसके द्वारा होता है? राष्ट्रपति। और शपथ भी कौन दिलवाता है? राष्ट्रपति ही दिलवाता है।
और ये इस्तीफा भी किसको देते हैं? राष्ट्रपति को देते हैं। अगला प्रश्न है, उच्च न्यायालय का न्यायाधीश निम्नलिखित में से किसे अपना त्याग पत्र देता है? तो ये प्रश्न ध्यान से देखिए, उच्च न्यायालय का जो न्यायाधीश है ये अपना त्याग पत्र किसको देता है? राष्ट्रपति को, ना कि राज्यपाल को। क्योंकि उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति भी कौन करता है? नियुक्ति भी कौन करता है? नियुक्ति भी राष्ट्रपति ही करता है, और वो इस्तीफा देगा तो राष्ट्रपति को ही दे, देता है। परंतु उसको शपथ कौन दिलवाता है? हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को राज्यपाल दिलवाता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस संविधान संशोधन के तहत वोट डालने की उम्र 21 से घटाकर 18 कर दी गई थी? तो आपको पता होगा कि जो इकसठवां संविधान संशोधन है ये कब हुआ था? उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी में, मतलब अट्ठासीवा अधिनियम था, नवासी में पहली बार प्रयोग किया गया था। किसके समय में? राजीव गांधी जी के समय में। मतदाता की आयु कितनी कर दी गई थी? 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष। लोकसभा स्पीकर को शपथ कौन दिलवाता है? तो ध्यान दीजिए, यहाँ पर लोकसभा स्पीकर को शपथ कौन दिलवाता है? राष्ट्रपति, सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश, लोकसभा का सबसे वरिष्ठ सदस्य जिसको हम प्रोटाइम स्पीकर कहते हैं, इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखिए, लोकसभा स्पीकर और डेप्टी स्पीकर ये कभी अपने पद की शपथ नहीं लेते। क्यों नहीं लेते? क्योंकि जब हमारी नई सदन चुनकर आती है, जब नई लोकसभा चुनकर आती है तो एक प्रोटाइम स्पीकर होता है। ये प्रोटाइम स्पीकर उन सभी को लोकसभा सदस्य के रूप में क्या दिलवा देता है? शपथ दिलवा देता है। जब वो एक बार ऑलरेडी शपथ ले लेते हैं तो फिर जब अध्यक्ष के लिए चुने जाते हैं तो वो शपथ नहीं लेते हैं, तो अध्यक्ष की अपने पद की शपथ नहीं लेता। भारतीय संविधान की नौवीं अनुसूची किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गई थी? तो आपको पता होगा कि हमारा प्रथम संविधान संशोधन ही हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में। कब? उन्नीस सौ इक्यावन में। और नौवीं अनुसूची जोड़ी गई थी कौन सी? भू सुधार संबंधी कानून। उसमें किसका प्रावधान है? भू सुधार संबंधी कानून है। अगला प्रश्न है, भारत के निर्वाचन आयोग से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? क्या कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा होती है, बिल्कुल सही। इसे उस प्रक्रिया द्वारा पद से हटाया जाता जो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश, बिल्कुल सही। अन्य निर्वाचन आयुक्त को मुख्य निर्वाचन आयुक्त की सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा हटाया जाता है, ये भी सही। टी ए टी स्वामीनाथन भारत के प्रथम मुख्य निर्वाचन आयुक्त नहीं, भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे? सुकुमार सेन। और भारत के निर्वाचन आयोग का किस आर्टिकल में उल्लेख है? 324 में। 324 में कब यह स्थापना हुई थी? 25 जनवरी 1950 को। 25 जनवरी 1950 को। 25 जनवरी को हम किस दिवस के रूप में मनाते हैं? मतदाता, राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाते हैं। अगला प्रश्न है, मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी है? तो ध्यान रखिएगा, मंत्रिपरिषद हमेशा किसके प्रति उत्तरदायी होती है? लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, क्योंकि लोकसभा के मेंबर ही मंत्रिपरिषद के लिए चुने जाते हैं। अच्छा, लोकसभा के सदस्य किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो लोकसभा किसके प्रति? जनता के प्रति उत्तरदायी होते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है? तो आपको पता होगा कि हमने बयालीसवें संशोधन हुआ था कब? 1976 में। इसमें हमने बहुत सारे शब्द को जोड़े थे। एक तो कौन से? समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और कौन से शब्द? लोकतांत्रिक, ये शब्द जोड़े थे, मतलब राष्ट्र की अखंडता शब्द जोड़े थे। अगला और क्या जोड़े थे इसमें हमने? इसमें हमने जोड़े थे कि राष्ट्रपति किसी भी मतलब मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य होगा। इसी में हमने क्या जोड़े थे? आर्टिकल इक्यावन का में सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर मूल कर्तव्य जोड़े थे। क्या जोड़े थे? मूल कर्तव्य जोड़े थे। तो कौन सा होगा हमारा आंसर? बी। अगला प्रश्न है, समानता का अधिकार चौदह से अठारह बिल्कुल सही। समानता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार नहीं, शोषण के विरुद्ध अधिकार जो है ये आर्टिकल किसमें है? तेईस और चौबीस में है। बालाश्रम उन्मूलन। धार्मिक स्वतंत्रता पच्चीस से अट्ठाईस बिल्कुल सही। सांस्कृतिक व शिक्षा का अधिकार उनतीस तीस बिल्कुल सही। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान में ब्रिटेन के संविधान से क्या नहीं लिया गया? तो देखिए, हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में सबसे ज़्यादा जो प्रभाव जो है वो ब्रिटिश का पड़ा है और भारत शासन अधिनियम 1935 का। आपको पता होगा कि हमारे संविधान विशेषज्ञों ने साठ से अधिक देशों के कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ा और जो भारत के लिए सबसे उपयुक्त लगा उसको शामिल किया। इसलिए आज भारत का जो कॉन्स्टिट्यूशन है ये दुनिया का सबसे बड़ा सर्वश्रेष्ठ कॉन्स्टिट्यूशन है।
तो हमने क्या लिया है? बिल्कुल संसदीय शासन व्यवस्था वहाँ से लिए हैं, एकल नागरिकता वहीं से लिए हैं, मंत्रिमंडल का पद ये भी वहीं से लिए है, प्रधानमंत्री ये भी वहीं से लिए। मूल अधिकार, मूल अधिकार हमने कहाँ से लिए हैं? अमेरिका से। अमेरिका से और क्या क्या लिए हमने? न्यायिक पुनरावलोकन किए हैं, राष्ट्रपति पर महाभियोग प्रक्रिया लिए हैं और उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति पद लिए हैं, सर्वोच्च संवैधानिक सर्वोच्चता लिए हैं। तो अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन का भी काफ़ी प्रभाव रहा। प्रस्तावना अमेरिका से ली गई है, लेकिन प्रस्तावना की भाषा ऑस्ट्रेलिया से। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से मूल अधिकारों को राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान भी स्थगित नहीं किया जा सकता? तो अनुच्छेद चौदह से अठारह, अनुच्छेद उन्नीस, अनुच्छेद बीस, इक्कीस, उनतीस, तीस। तो ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन काफ़ी एग्जाम में पूछा गया है, यहाँ तक कि पीएससी मेंस में भी पूछा गया था। तो राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान हम आर्टिकल 20 और 21 को स्थगित नहीं कर सकते। आर्टिकल 19 में किसका प्रावधान है? वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। उनतीस तीस अभी देखें हमने। केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो की स्थापना किस समिति की सिफारिश, मतलब सीबीआई सेंट्रल ब्यूरो इन्वेस्टिगेशन। देखिए यहाँ पर ध्यान रखिए कि संथानंद समिति, इसी समिति की सिफारिश पर हमारे क्या शुरू हुआ था? केंद्रीय सतर्कता आयुक्त सीबीसी, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन और सीबीआई सेंट्रल ब्यूरो इन्वेस्टिगेशन, इन दोनों की स्थापना जो हुई है ये संथानंद समिति की सिफारिश पर हुई है। सीबीआई कब बना हमारे यहाँ? उन्नीस सौ तिरसठ में। इसी सीबीआई को केंद्र का तोता कहते हैं। एमपीपीएससी में क्वेश्चन पूछा गया था कि केंद्र सरकार की तोता, पिंजड़े में बंद तोता किसे कहा जाता है, तो ये सीबीआई है, क्योंकि ये उसी के निर्देश पर कार्य करते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस एक की अध्यक्षता ऐसे व्यक्ति द्वारा की जाती है जो उसका सदस्य नहीं होता है? विधानसभा, लोकसभा, मंत्रिपरिषद, राज्य। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, राज्यसभा, राज्यसभा की अध्यक्षता उस व्यक्ति द्वारा की जाती है जो उसका सदस्य नहीं होता, क्योंकि राज्यसभा का सदस्य नहीं होता कौन? सभापति, क्योंकि सभापति कौन होता है? उपराष्ट्रपति, और उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन संसद के दोनों सदनों में बोलने, देखिए मतलब ऐसा व्यक्ति है जो संसद के दोनों सदन में बोल सकता है, कार्रवाई में भाग भी ले सकता है, परंतु उसको वोट देने का अधिकार नहीं है। यहाँ पर एक चीज और ध्यान रखिएगा साथियों, यूपीएससी में एक और टॉप वो जोड़ा गया था इसमें पॉइंट, और वो था मंत्री, मतलब किसी समिति। तो राष्ट्रपति चाहे तो इसको किसी समिति का मंत, मतलब सदस्य भी बना सकता है।
वो कौन है? भारत का अटॉर्नी जनरल। आर्टिकल 76 में इसका प्रावधान, जिसको हम क्या बोलते हैं? महान्यायवादी। ये भारत सरकार का प्रमुख क्या है? विधिक सलाहकार है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन भिन्न है? वित्त आयोग, निर्वाचन आयोग, पिछड़ी जाति आयोग, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग। तो ध्यान रखिएगा, दरअसल क्या है कि जो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है ये गैर संवैधानिक संस्था है। निर्वाचन आयोग संवैधानिक संस्था 324, वित्त आयोग 280, ये 338 में इसका प्रावधान है। इस तरीके से तीन संवैधानिक संस्था है और राष्ट्रीय मानवाधिकार कैसी संस्था है? गैर संवैधानिक संस्था है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिन आदर्शों एवं उद्देश्यों की रूपरेखा दी गई है उसे आगे किस रूप में अपनाया गया है? तो ध्यान रखिएगा, नीति निर्देशक तत्वों के रूप में। किसके? क्योंकि आपको पता होगा कि हमारे मूल उद्देश्य क्या है राज्य का? लोक कल्याणकारी। क्या? लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा, मतलब लोगों का हित करना। तो ये किसमें है प्रावधान? नीति संविधान के किस भाग में है ये? भाग चार में है। कौन से आर्टिकल में? छत्तीस से लेकर इक्यावन तक में। इसको लागू कराने की जिम्मेदारी किसकी है? राज्य की है। तो ये हमारे काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। प्रिय साथियों, यदि आप लोगों को ये अच्छा लगा तो आप इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मुझे अच्छा लगा, आप लोगों का काफ़ी अच्छा फीडबैक आ रहा है। ये मैं कोशिश करूँगा कि जल्द ही अन्य टॉपिक पर जो है वीडियो लेक्चर तैयार करें। यदि आप लोगों के कुछ उपयुक्त सुझाव हो तो आप व्हाट्सएप पे या इसी चैनल पर आप क्या कर सकते हो, अपनी प्रतिक्रिया दे सकते हो। Thank you दोस्तों।